Belongs to N n belongs to N कहने का मतलब देखिए स्मॉल एन जो है, यहाँ जो है, ये बिलोंग कर रहा है एक नेचुरल नंबर से, यानी कि एन क्या है, एक प्राकृत संख्या को डिनोट कर रहा है। के लिए, यानी पंद्रह का पावर एन, यहाँ एन क्या है, एक प्राकृत संख्या है। का इकाई अंक शून्य हो सकता है। इकाई अंक मतलब समझते हैं, जैसे मान लीजिए आप लिखे पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस तो ये क्या कभी यहाँ पे कभी ज़ीरो आएगा? यानी पंद्रह का क्यूब रखिएगा तो पंद्रह का क्यूब निकालिएगा, पंद्रह का पावर फोर निकालिएगा, पंद्रह का पावर फाइव निकालिएगा तो क्या ये इकाई वाला जो अंक आएगा कभी ज़ीरो आ सकता है? यही आपको साबित करना है कि आएगा कि नहीं आएगा, इसको दिखाना है आपको। तो हम देख रहे हैं कि ये जो पंद्रह, पहला ही क्वेश्चन देखते हैं, पंद्रह का पावर एन है, इसको आप लिख सकते हैं तीन गुना पाँच का पावर एन, यानी कह सकते हैं कि एन के किसी भी किसी भी मान पर मान पर मान पर पंद्रह का पावर एन, पंद्रह का पावर एन क्या होगा? तीन तथा पाँच का गुणज होगा। तीन तथा पाँच का गुणज होगा, है ना। तीन तथा पाँच ही आएगा, कभी तीन फैक्टर करिएगा तो हमेशा तीन और पाँच ही आएगा। अंकगणित के आधारभूत प्रमेय कैसे तीन और पाँच ही आएगा। हम जानते हैं, हम जानते हैं कि किसी, हम जानते हैं कि किसी अंक के ज़ीरो पर समाप्त होने के लिए, समाप्त होने के लिए वह ज़ीरो तथा सॉरी दो तथा पाँच का गुणज गुणज होना आवश्यक है, आवश्यक है। कहने का मतलब क्या है कि जैसे मान लीजिए अगर देते हैं दो और पाँच का गुणज होगा तभी ना दो पंजे दस हो जाएगा। कभी भी जीरो पे समाप्त होने के लिए आप चाहे दस दस का स्क्वायर करिए तो दस का स्क्वायर सौ होता है, तो सौ में जो फैक्टर आएगा हमेशा दो और पाँच ही आएगा। यानी कि किसी भी अंक का जीरो पर समाप्त होने के लिए क्या होना चाहिए, तो लास्ट में या तो दो होना, दो और पाँच दोनों होना आवश्यक होता है। दो और पाँच दोनों होना आवश्यक होना चाहिए, लेकिन इसमें सिर्फ पाँच है, दो नहीं होगा, दो कभी भी नहीं आएगा। अतः यहाँ कह सकते हैं, अतः पंद्रह का power n, n belongs to N के लिए, के लिए कभी ज़ीरो पर समाप्त नहीं होगा, यानी कि इसके इकाई स्थान पर कभी भी ज़ीरो नहीं आएगा। इसका टू नंबर देखिए उसी तरह का है कि हमें 24 का पावर एन जो है ना इकाई, इसका इकाई अंक पाँच पर हो सकता है कि नहीं, ये हमें जाँच करना है, ठीक है।